नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India का खास प्रोग्राम भविष्यवाणी। आपके साथ मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। वंदे देव उमापतिं शूरगुरुं, वंदे जगत्कारणं, वंदे पन्नगभूषणं रगधरं, वंदे पशूनां पतिं, वंदे सूर्यशशाङ्कवह्निनयनं, वंदे मुकुन्दप्रियं, वंदे भक्तजनाश्रियं च वरदं, वंदे शिवं शंकरम। ओम नमः शिवाय। सबसे पहले mesh राशि। mesh राशि के लोग पेशेवर मोर्चे पर कुछ नया करने की योजना बनाएंगे। आपको अपने रिश्तेदारों का सहयोग मिलेगा। आप अपने जीवन साथी के साथ कुछ प्यारा सा समय व्यतीत करेंगे। आपके भाई और बहन बहुत प्यार और स्नेह व्यक्त करेंगे। निश्चित दिनों में आप थोड़ा बेचैनी महसूस कर सकते हैं, लेकिन भाग्य आप पर मुस्कुरा रहा है। आपके लिए उपाय है, आप जल में दूध मिलाकर भगवान शिव पर सोमवार के दिन, शुक्रवार के दिन जरूर चढ़ाएं। vrishabh राशि वाले। vrishabh राशि के लोगों को सप्ताह के शुरुआती भाग में अपने आत्मविश्वास में वृद्धि का अनुभव होगा, लेकिन आपकी वीरता में कमी आएगी। अपने पिता के संबंध में कोई समस्या आएगी। हालांकि घरेलू मामले सुलझे रहेंगे और इससे आप प्रसन्न भी रहेंगे। छात्रों को अच्छे परिणाम मिलने की संभावना है। आपके सीनियर्स मुश्किल प्रोजेक्ट्स में भी आपका सहयोग करेंगे। आपके लिए उपाय है, आप लाल रंग के बछड़े को गुड़ और चना और पालक का नित्य प्रति चारा दें। mithun राशि। mithun राशि के जो जातक हैं, mithun राशि के लोग सप्ताह के शुरुआती दिनों में धन की आमद और कारोबार की स्थिति को लेकर चिंतित रहेंगे। अपने माता-पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। आपके पारिवारिक जीवन में कुछ समस्याएं आने की संभावनाएं हैं। सप्ताह का मध्य आपके कार्यों में सफलता दिलाएगा। सप्ताह का अंत धन और स्वास्थ्य संबंधी चुनौतियों को लेकर आएगा। आपके लिए उपाय है, आप बुधवार के दिन साबुत मूंग किसी अनाथालय में दान करें। अब आते हैं kark राशि पर। kark राशि के लोग कुछ सकारात्मक खबरों के कारण प्रसन्न होंगे। आपका स्वास्थ्य भी अच्छा बना रहेगा।
वो लोग जो कमीशन का काम करते हैं वो बहुत अच्छा काम करेंगे, बहुत अच्छा प्रदर्शन रहेगा उनका। और छात्रों के लिए यह सप्ताह अच्छा रहेगा। आप अपनी लंबित परियोजनाओं को पूरा करेंगे। मौद्रिक लाभ की संभावना रहेगी। प्रेमी अपने रिश्ते में सकारात्मक विकास देखेंगे और आपके दाम्पत्य जीवन में कलह और झगड़े के बावजूद हालात सामान्य रहेंगे। आपके लिए उपाय है, आप 21 बादाम की गिरी शिव जी के मंदिर में चढ़ाएं। singh राशि वाले के singh राशि के जातक अपनी वीरता और प्रतिष्ठा में वृद्धि का अनुभव करेंगे और उनकी वीरता में प्रतिष्ठा में वृद्धि निश्चित होगी। आप इस सप्ताह अपने काम को लेकर अधिक सक्रिय होंगे। कार्यक्षेत्र में आपको अच्छे परिणाम मिलने की संभावना है। व्यर्थ के विवादों से अपने आप को दूर रखें, क्योंकि आपको कुछ वास्तविक तनाव भी हो सकते हैं। आपका पारिवारिक और वैवाहिक जीवन सामंजस्यपूर्ण और सामान्य रहेगा। सप्ताह का अंतिम दिन कुछ परेशानियों को देने वाला है। आपके लिए उपाय है, आप शनिवार के दिन शनि मंदिर में जाकर शनि देव का तैलाभिषेक करें और चौमुखी दिया जलाएं। kanya राशि वाले, kanya राशि के लोगों पर हर तरह के लाभ होने की संभावना है। आपके भाई बहन उदारता से आपका समर्थन भी करेंगे। स्वास्थ्य की चिंताओं के लिए आपका यह एक अच्छा सप्ताह होगा। यदि आप बीमार थे तो आप पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे और इस सप्ताह आपके तनाव को कम होने की संभावना है। आपके लिए उपाय है, आप छोटी बच्चियों में टॉफी या चॉकलेट बांटें। tula राशि वाले, tula राशि के लोगों को सप्ताह की शुरुआत में स्वास्थ्य से जुड़े मुद्दों से जूझना होगा। सप्ताह की शुरुआत में आपका खर्चा भी अधिक रहेगा और यह आपको एक झटका भी दे सकता है। आप अनैतिक गतिविधियों की ओर आकर्षित भी हो सकते हैं। आप मानव व्यवहार के कुछ जटिल विचारों और सिद्धांतों में रुचि लेंगे। आपका पारिवारिक और वैवाहिक जीवन अच्छा और सामान्य बना रहेगा। छात्रों को अपना काम पूरा करने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। और आपके लिए उपाय हम बताने जा रहे हैं, आप श्वेत वस्त्र में हल्दी की 5 गांठें और एक जायफल और एक सुपारी को बांधकर अपने सिर से 7 बार बार कर बहते हुए दरिया में डाल दें। vrishachik राशि वाले, vrishachik राशि के जातक अनावश्यक तनाव में अपना समय बर्बाद ना करें। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, क्योंकि आप पेट के संक्रमण को भी पकड़ सकते हैं, आपका पेट खराब हो सकता है।
आपका आत्मविश्वास अभूतपूर्व स्तर तक बढ़ जाएगा। आपका वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा गुजरेगा। व्यापारियों को लाभ कमाने की संभावना है। सप्ताह उन लोगों को अच्छा लाभ दे सकता है जो मीडिया और शिक्षा के क्षेत्र में काम करते हैं। आपके लिए उपाय है, आप हनुमान जी का चोला चढ़ाएं। dhanu राशि के जातक, dhanu राशि के जो जातक हैं उन लोगों को अपनी धन संबंधी समस्याओं का समाधान मिलेगा। अधिकांश समस्याएं इस सप्ताह समाप्त हो जाएगी। जो dhanu राशि के जातक बैंकिंग और कमीशन से संबंधित क्षेत्रों में काम करते हैं वो बड़ी मात्रा में कमाई करेंगे। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें क्योंकि त्वचा या मुख से संबंधित समस्या सतह पर हो सकती है। वेतन भोगी लोग अपने कार्यस्थल से संबंधित मामलों में अच्छा करेंगे। उनके सीनियर उनके सहयोगी भी होंगे और आपको अपने परिवार के सदस्यों से बात करते समय अपने भाषण और लहजे पर ध्यान देना चाहिए। सप्ताह का अंत खर्चों की संभावना को लेकर आएगा। आपके लिए उपाय है, आप स्नान करते वक्त अपने जल में गुलाब के फूल की पंखुड़ियां डाल लें, इससे आपको बहुत शांति मिलेगी। maker राशि के जातक, maker राशि वालों को सुख और भौतिक सुखों में वृद्धि का अनुभव होगा। यदि आप एक स्वास्थ्य संकट का सामना कर रहे थे तो आप इसमें सुधार देखेंगे। आप अपने बच्चे के साथ एक उत्कृष्ट समय बिताएंगे। छात्र अपने अध्ययन विकल्पों पर अटकलें लगाएंगे। आपकी किस्मत आप पर चमक जाएगी। सप्ताह आपके प्रेम प्रसंग के संदर्भ में कुछ शुभ परिणाम लेकर आएगा। आपके लिए उपाय है, आप बट वृक्ष के नीचे दूध मिश्रित जल चढ़ाकर वहां की मिट्टी का अपने मस्तक पर टीका लगाएं। kumbh राशि वाले, kumbh राशि वालों को सप्ताह के शुरुआती दिनों में स्वास्थ्य संकट से जूझना होगा और बेकार काम करने में आपका समय और पैसा बर्बाद होने की संभावना है। कई संदर्भों में आप भाग्य के सकारात्मक स्ट्रोक के कारण बच जाएंगे, लेकिन कुछ अन्य संदर्भों में गंभीर बाधाएं होंगी। आप महिलाओं के कारण लाभ अर्जित करेंगे। आपके लिए उपाय है, भगवान शिव पर जल चढ़ाकर शमी पत्र चढ़ाएं। meen राशि वाले, meen राशि के लोग इस सप्ताह व्यावसायिक लाभ करेंगे। आप अपनी जीवन शैली और उपस्थिति पर अधिक ध्यान देंगे। आपके परिवार के सदस्य आपके साथ पर्याप्त रूप से सहयोग करेंगे।
आप अपने भाई बहनों के साथ अपने बंधन को ताज़ा करेंगे। पैसे कमाने के आपके प्रयास से सड़क पर जाम लग सकता है। बहस और चर्चा से दूर रहें। सप्ताह के मध्य में आपकी भावनात्मक बेचैनी आपके स्वास्थ्य को खराब कर सकती है, इसलिए स्वास्थ्य का ध्यान रखें, सावधान रहें। आपके लिए उपाय है, आप नित्य प्रति पीला चंदन अपने मस्तक पर लगाएं। ओम नमः शिवाय। नमस्कार।